Yes ma'am.
लेकिन अगर आपने पूरी शिद्दत से, पूरी ईमानदारी से तैयारी की होती है तो आप लाइफ में कभी फेल नहीं होते। कहाँ आप अटक रहे थे Prelims में, क्या गलतियाँ थीं जो नहीं करनी चाहिए थी?
मुझे UPSC के बारे में ये जानकारी नहीं थी कि UPSC में इस एग्ज़ाम के लिए अटैम्प्ट फिक्स्ड होते हैं।
एक जनरल सी धारणा है कि हिंदी माध्यम से ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाना काफ़ी डिफ़िकल्ट है।
सही तो नहीं लगती कि हिंदी मीडियम से ये एग्ज़ाम निकालना हार्ड है।
करंट अफेयर्स इन अखबार के माध्यम से थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। TOPPERS TALK की श्रृंखला में आज हमारे साथ देवेश पराशर हैं, जिन्होंने 517 रैंक इस बार उपलब्ध किया है। हिंदी माध्यम से इन्होंने ये परीक्षा दी है और हिंदी माध्यम की अगर आप लिस्ट देखें तो उसमें इनका पांचवा स्थान है। सो देवेश, आपको बहुत बहुत बधाई next ias की तरफ से।
Thank you so much ma'am.
कैसा लग रहा है अब?
फ़िलहाल काफ़ी अच्छा लग रहा है। रिज़ल्ट आने के बाद जो एक रिलैक्सिंग महसूस होता है, अचानक से आप कुछ ऐसी जगह जाते हैं, आपको देखा जाता है, सुना जाता है, तो काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस है रिज़ल्ट के बाद का मेरे लिए ये।
देवेश का ये फोर्थ अटेम्प्ट है।
Yes ma'am.
इससे पहले पहला अटेम्प्ट जब इन्होंने दिया था तो Prelims क्वालिफाई नहीं कर पाए थे, दूसरे में भी Prelims क्वालिफाई नहीं कर पाए थे। तीसरा अटेम्प्ट इन्होंने 2021 में दिया था जहां ये इंटरव्यू के लेवल तक पहुंचे।
Yes ma'am.
2022 में स्वास्थ्य इश्यूज़ के चलते जो है इन्होंने एक विश्राम लिया था।
Yes ma'am.
2022 में इन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया और 2023 इनका चौथा अटेम्प्ट है जिसमें 517 इनका रैंक है।
Yes ma'am.
सो देवेश, ये इतनी लंबी जर्नी, उस बीच आपके हेल्थ इश्यूज़ भी रहे, तो आपका ये पूरा इस लंबी जर्नी का उतराव चढ़ाव प्लस कहीं पे हेल्थ इश्यूज़ के चलते पूरा का पूरा साल भर ब्रेक लेना, क्या सीखा आपने, कैसा अनुभव रहा पूरा इस जर्नी का, कुछ साझा करेंगे आप हमारे साथ?
Yes ma'am. Yes ma'am. मैम मेरी एक काफ़ी लंबी जर्नी हो गई है, करीबन पाँच साल की मेरी जर्नी हो गई है। पाँच साल बाद मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। लेकिन इस एग्ज़ाम की जो सबसे बड़ी खूबसूरती लगती है, यहाँ आप गलती नहीं करते, यहाँ आप सीखते हैं।
हम्म।
तो इस पाँच साल के थ्रू जो मैंने सीखा है, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि ये मैं पाँच साल बाद मैं आईपीएस बना हूँ, मैं इन पाँच सालों में इस सर्विस में सेलेक्ट होने लायक बना हूँ। तो ये मेरी सबसे बड़ी लर्निंग नहीं कि जितना मैं इस एग्ज़ाम से सीखूंगा, भले ही मुझे चार से पाँच साल लगे, तो मुझे ये रिग्रेट नहीं है कि आ, मैं पहले क्यों सेलेक्ट नहीं हुआ।
हम्म।
मेरा ये मानना है कि शायद मैंने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमियां छोड़ी होंगी, उन कमियों को मैंने जितना सुधारता गया उतना रिफाइनमेंट होता गया, और मैं जो ये एक तरह से फिल्टरेशन प्रोसेस है इससे निकल कर मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पर हूँ ma'am.
देवेश, आपने एक बहुत ही अच्छी और बहुत ही बड़ी बात कही कि पाँच साल के बाद आप इस लायक हुए कि सिविल सर्विस में आप सेलेक्ट हो सके।
Yes ma'am.
जनरली कई बार बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं, उनको लगता है हमारी सिलेक्शन क्यों नहीं हो रही है, हम तो सबसे लायक थे, UPSC बायस्ड है, UPSC में बहुत अनप्रेडिक्टेबल है।
Yes ma'am.
बट जो आपने एक पॉजिटिव बात कही कि हाँ, इस पूरी परीक्षा में पाँच साल का सफ़र तय करते करते आपने जो सीखा, तब जा कर के आप कह सकते हो कि हाँ, अब मैं इस लायक हूँ कि UPSC ने मुझे सेलेक्ट किया।
Yes ma'am.
बहुत ही सकारात्मक सोच है जो कि बहुत ज़रूरी है लाइफ में।
Yes.
और अदरवाइज़ इस एग्ज़ाम के लिए आपको पॉजिटिव रहना बहुत ही ज़रूरी है और जो आप में पूरी तरह से दिख भी रहा है।
Yes ma'am. Thank you ma'am.
देवेश, आपका Philosophy ऑप्शनल है और आपने बीएससी किया है, आप अलवर राजस्थान से हैं और ग्रेजुएशन आपका बीएससी है राजस्थान यूनिवर्सिटी से।
Yes ma'am. Yes ma'am. जी मैम।
सो बीएससी एक साइंस बैकग्राउंड से Philosophy, ये कैसे?
मैम जब मैं बीएससी कर रहा था, अपने जब फाइनल ईयर में था, तब कुछ स्टेट एग्ज़ाम्स के थ्रू मेरे को ह्यूमैनिटीज़ सब्जेक्ट पढ़ने का मौका मिला था। वो मैंने पढ़ा, वहाँ मेरा इंटरेस्ट रहा और जैसे जैसे जब मैं UPSC के बारे में थोड़ा जाना, इससे थोड़ा फैमिलियर हुआ, तब मुझे पता लगा कि यहाँ पे ऑप्शनल सब्जेक्ट है जहाँ पे एक सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। स्टार्टिंग में मैं ज्योग्राफी लेने के मेरा विचार था, मैंने ली ज्योग्राफी, कुछ अच्छे राइटर्स की बुक्स भी पढ़ी, बट मैंने कहीं इसी दौरान मुझे एथिक्स पढ़ने का भी मौका मिला, जहाँ पे मैंने अपने भारतीय और जो पाश्चात्य वेस्टर्न थिंकर्स को पढ़ा, तो मुझे वो सब्जेक्ट काफ़ी रिलेटेबल लगा।
हम्म
मुझे ऐसा लगा कि मेरा नेचुरल इंटरेस्ट Philosophy में है, तो इसलिए मैंने Philosophy ऑप्ट करा और एज अ सब्जेक्ट। और मैं हमेशा मानता हूँ कि Philosophy इज़ फॉर लाइफ, तो इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि ये सब्जेक्ट मेरे लिए सबसे सही है।
हम्म
भले ही आ, मुझे चौथा अटैम्प्ट लगा यहाँ तक पहुँचने में, लेकिन कहीं ना कहीं Philosophy का भी योगदान है कि मेरी पर्सनैलिटी को कहीं ना कहीं इसने रिफाइन करा है, तो इसलिए मुझे Philosophy काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट लगा मैम।
हम्म हम्म पर साइंस बैकग्राउंड से Philosophy की तरफ जंप करना, इसमें शुरू में कुछ दिक्कतें आई?
यस मैम. मैम शुरू में थोड़ा बहुत दिक्कतें आती हैं, लेकिन धीरे धीरे जब आप एक सब्जेक्ट के साथ फैमिलियर होते हैं और ग्रेजुएशन के बाद अपनी मेंटल स्टेट एक सर्टेन लेवल की मैच्योरिटी आ जाती है ताकि हम चीज़ों को खुद समझने लगें, खुद से समझने का ट्राई करने लगें, तो एक लेवल के बाद सब्जेक्ट आपको धीरे धीरे समझ में आने लगता है।
हम्म
कुछ चीज़ें ऑब्वियस सी बात है फैमिलियर नहीं थी मेरे से, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि अगर आपका नेचुरल इंटरेस्ट आपको पता लग गया तो फिर सब्जेक्ट आपके लिए ईजी हो जाता है।
हम्म हम्म तो Philosophy ऑप्शनल है आपका, और आजकल अगर आप एसे का, निबंध का पेपर देखें तो उसमें भी बहुत फिलोसॉफिकल टॉपिक आते हैं।
Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
तो Philosophy ऑप्शनल वालों के लिए क्या आजकल ऐसे आसान हो गया है, या Philosophy ऑप्शनल एक अलग चीज़ है और फिलोसॉफिकल एसे लिखना एक अलग चीज़ है?
मैम इसमें एक कॉमन जो फैक्टर है वो है थिंकिंग, एनालिटिकल स्किल्स। Philosophy ये दोनों चीज़ बहुत अच्छे से सिखाता है। मैं डायरेक्टली ये नहीं कहूँगा कि Philosophy पढ़ने वालों को ही ऐसे में बहुत ज़्यादा हेल्प है। जहाँ आपकी थिंकिंग एबिलिटी, एनालिटिकल स्किल्स अच्छी हैं, वहाँ Philosophy ऐसे दोनों में काम करेंगे।
हम्म
और रही बात, अब जैसे ऐसे आता है कोई फिलोसॉफिकल या फिर अमूर्त एब्स्ट्रैक्ट टाइप का पॉइंट आते हैं, उसमें अगर हम बहुत ज़्यादा फिलोसॉफिकल बातें लिखेंगे वो एक यूनिडायरेक्शनल हो जाएगा, अलग अलग डायमेंशन नहीं मिल पाएंगे।
हम्म
ऐसे जहाँ हमें UPSC ने हज़ार से बारह सौ वर्ड्स दिए हैं उनमें लिखने के लिए, तो UPSC की डिमांड हमसे ये है कि हम अलग अलग डायमेंशंस में सोच पाएँ कि हम कितना सोच रहे हैं, कहाँ कहाँ उसका एनालिसिस कर रहे हैं।
हम्म
UPSC ये टेस्ट करना चाह रही है मेरी समझ के हिसाब से।
तो जितना अलग डायमेंशन देंगे, फिलोसॉफिकल एक डायमेंशन हो सकता है, अच्छी बात है, लेकिन और भी जो अलग अलग डायमेंशन है उनको हम जितना कवर कर पाएंगे वो अच्छा रहेगा।
ये सवाल मैंने आपसे इसलिए पूछा देवेश क्योंकि कई लोगों की ये धारणा होती है कि Philosophy ऑप्शनल ले लेने से एसे का पेपर में हमें बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे। ये आपकी किसी ना किसी तरह मदद तो करता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि Philosophy ऑप्शनल है तो ऐसे में नंबर अच्छे ही आएंगे।
Exactly ma'am,
अच्छा देवेश, फर्स्ट अटेम्प्ट में Prelims नहीं हुआ, सेकंड अटेम्प्ट में Prelims नहीं हुआ, और आपने बहुत अच्छी बात कही कि मैंने हर अटेम्प्ट में सीखा और इस लायक बना फाइनली फोर्थ अटेम्प्ट में कि मेरा सिलेक्शन हुआ।
yes ma'am.
तो ये पहले दो अटेम्प्ट जिसमें Prelims नहीं हुआ, क्या सीखा आपने कि कहाँ आप अटक रहे थे Prelims में, क्या गलतियाँ थीं जो नहीं करनी चाहिए थी?
मैम एक इसमें इंटरेस्टिंग बात है और एक बड़ी गलती भी है। जब मैंने अपना फर्स्ट अटेम्प्ट दिया तो मुझे UPSC के बारे में ये जानकारी नहीं थी कि UPSC में इस एग्ज़ाम के लिए अटेम्प्ट फिक्स्ड होते हैं।
अच्छा।
एज लिमिट का क्राइटेरिया जो था वो मुझे ध्यान था कि thirty two years, but attempt जो होते हैं सिक्स होते हैं मुझे ध्यान था नहीं।
हम्म
तो पहला अटैम्प्ट मैंने इसलिए दिया था कि एक बार मैं इस एग्ज़ाम में बैठ के देखूं, इस एग्ज़ाम का एक्सपीरियंस या फिर माहौल देख करके देखूं। वो मैं कहूँगा कि बहुत गलती थी क्योंकि मैंने मेरी प्रिपरेशन स्टार्ट करे दो से तीन महीने ही हुए थे। उसमें ऑब्वियसली बात है इतना बड़ा एग्ज़ाम थ्री स्टेज का जो एग्ज़ाम है वो क्लियर करना बड़ा मुश्किल होता है, वो नहीं कर पाया।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन 2020 में अगेन दूसरी गलती ये करी, 2019 का जब मैंने Prelims दिया उसमें फेल रहा तो मैं उसे वो सीखा नहीं, क्योंकि मेरे माइंड में था कि ठीक है ये एग्ज़ाम नहीं होगा मेरा, पहला अटैम्प्ट मेरा है ये नहीं होगा, तो मैं उसे सीख नहीं पाया।
नहीं होगा। हम्म
उसका खामियाजा मुझे 2020 में भुगतना पड़ा जब मैंने Prelims दिया और तो मेरा जीएस भी कुछ रुका, थोड़े नंबरों से मेरा सी सेट भी रुका।
हम्म हम्म
उस एग्ज़ाम के बाद मैंने थोड़ा इसको सीखा, थोड़ा पता लगाया कहाँ कमी है, Basic को स्ट्रॉन्ग करा अपना। Basic और syllabus दो UPSC के सबसे बड़े pillars हैं, इन दोनों को आप याद रखेंगे इस एग्ज़ाम में कहीं दिक्कत नहीं आएगी।
हम्म हम्म
इन दोनों को मैंने थोड़ा सीरियसली लेना चालू करा, एक एक पॉइंट्स के बारे में सोचना पढ़ना इनको चालू करा, तब मैंने अगले अटेम्प्ट में इंटरव्यू तक गया और अभी मैं फाइनली सेलेक्ट हुआ हूँ मैम।
सो UPSC में कोई भी अटेम्प्ट जस्ट मज़े के लिए नहीं देना चाहिए, पूरी तैयारी से दीजिए।
बिल्कुल मैम,
पहले अटेम्प्ट में भी लोग हो ही गए होते हैं, है ना?
बिल्कुल मैम, बिल्कुल मैम।
देवेश, आप हिंदी माध्यम से हैं और जनरली एक एक जनरल सी धारणा है कि हिंदी माध्यम से ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाना काफ़ी डिफ़िकल्ट है, और आपने पाँच साल इस तैयारी में हिंदी माध्यम के हिंदी माध्यम से आपने पाँच साल लगाए हैं, तो आपको कहाँ तक ये धारणा सही लगती है?
मैम मुझे ये धारणा सही तो नहीं लगती कि हिंदी मीडियम से ये एग्ज़ाम निकालना हार्ड है, बट हाँ ये मैं ज़रूर ये चीज़ मैंने इस तैयारी के दौरान महसूस करी कि अभी भी गुड क्वालिटी मटेरियल और उसकी ईजी एक्सेसिबिलिटी अभी इंग्लिश मीडियम में ज़्यादा है, हिंदी में कम है।
हम्म हम्म
अच्छे कुछ अच्छे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर ये अभी गुड क्वालिटी मटेरियल्स हिंदी में भी अवेलेबल कराया जा रहा है, लेकिन फिर भी ईजी एक्सेसिबिलिटी और राइट टाइम पर उसकी अफोर्डेबिलिटी राइट टाइम पर मिल जाना, ये थोड़ा मुश्किल होता है।
हम्म हम्म।
तो ये एक चीज़ मैंने फ़ील करी। अदरवाइज़ लैंग्वेज को लेकर के कि कोई डिस्क्रिमिनेशन है या फिर ऐसा बायसनेस है, ये चीज़ ना मैंने कभी फ़ील करी है और इस एग्ज़ाम के जर्नी के दौरान भी मुझे कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन हुआ है।
खैर UPSC में लैंग्वेज तो कभी बैरियर रहा ही नहीं है। हाँ, ये ये आपका कहना सही है कि कुछ कंटेंट की एक अभाव सा है हिंदी में अभी, जो धीरे धीरे काफ़ी इसमें जो है अब कई सारे अच्छे इंस्टीट्यूट, इवन next ias भी अब हिंदी में आया है, कई नामी इंस्टीट्यूट्स आ रहे हैं और ये भी कमी मुझे लगता है कुछ टाइम में पूरी हो जाएगी।
हाँ, लैंग्वेज यस मैम। जी ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
और एक कमी जो मुझे लगती है कई बार वो अखबार की कमी, because generally Hindu, the Hindu या इंडियन एक्सप्रेस पढ़ते हैं, तो इनका हिंदी में जो है इनका एडिशन नहीं है, जिसके कारण कई बच्चे ये महसूस करते हैं कि हमारा करंट अफेयर्स इन अखबार के माध्यम से थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है।
Yes ma'am. Yes ma'am, एक यस मैम, अखबार का एक मेजर इशू रहता है।
हम्म ओके सो देवेश, रही बात Prelims, और Prelims के बाद रहा मेंस। आपने दो बार मेंस लिखा, एक बार मेंस लिखा, इंटरव्यू दिया, नहीं हुआ, दूसरी बार मेंस लिखा और हो गया।
यस मैम. Yes ma'am.
तो पहली बार के मेंस के मार्क्स और अभी के मेंस के मार्क्स में क्या डिफरेंस है, कितना कितने का अंतर है?
मैम पहले और जो पिछली बार जो मैं कट ऑफ था उससे काफ़ी मार्जिन से पास हुआ था। अभी मैं कट ऑफ से ठीक ठाक नंबरों से आगे हूँ और मुझे इंटरव्यू में फिर हेल्प मिली तो मैं फाइनली सेलेक्ट हुआ।
हम्म हम्म
बट लेकिन दोनों मेंस एग्ज़ाम की एक सबसे बड़ी चीज़ है कि आपकी एनालिटिकल स्किल्स और टू द पॉइंट अप्रोच ये होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ फिक्स वर्ड मिलते हैं, स्पेशली जो 150 नंबर, 150 वर्ड्स और 250 वर्ड्स के।
हम्म हम्म हम्म
तो 150 वर्ड्स में ऐसा होता है कि अगर आपकी अप्रोच टू द पॉइंट नहीं है तो आधा आंसर हो जाता है, उसके बाद पता लगता है कि एक्चुअली डिमांड क्या थी। तो UPSC में डिमांड समझना सबसे बड़ा खेल है, डिमांड के हिसाब से कंटेंट को मॉडिफाई करना।
डिमांड क्या आती है? हम्म
उसके बाद सेकेंडरी लेवल पर आता है, आप अपना प्रेजेंटेशन सुधारिए, डेटा, फ्लो चार्ट, डायग्राम ये यूज़ करिए ताकि आपका आंसर एलिवेट हो सके।
टू द पॉइंट वाली बात, और अब तो टू द पॉइंट के लिए उन्होंने स्पेस भी आपको लिमिटेड दी होती है।
यस मैम।
तो कई बार आपने ठीक कहा कि आधे से ज़्यादा लिखने के बाद पता चलता है लिखना क्या था और हम अब तक लिख क्या रहे थे, और उसको काटोगे भी तो आपके पास स्पेस तो बचती नहीं है।
जी मैम।
सो, पहले अटेम्प्ट, पहले मतलब मेंस जब आपने लिखा और इस बार के मेंस में प्रेजेंटेशन और कंटेंट पे आपने काम किया, आपने जीएस की प्रिपरेशन कैसे की?
यस मैम. मैम मैंने जीएस की प्रिपरेशन मोस्टली सेल्फ करी है। मैंने कुछ अच्छे टीचर्स की सहायता ली कुछ सब्जेक्ट्स को लेकर के, अदरवाइज़ मेजरली मैंने uh, घर पर ही रह कर के तैयारी करी है।
हम्म
uh, मेरी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी ये थी कि मैं न्यूज़पेपर पढ़ता था और न्यूज़पेपर हालांकि मैंने काफ़ी बात चालू करा, लेकिन इंटरनेट की सहायता लेकर के अच्छी जो वेबसाइट्स हैं उन पर एडिटोरियल से अपने नोट्स बनाता था।
हम्म हम्म
तो मैंने इस एग्ज़ाम को पेपर वाइज सब्जेक्ट वाइज नहीं देखा। इस एग्ज़ाम में syllabus में करीबन 600 से 700 टॉपिक और सब टॉपिक होते हैं। तो मेरा काम ये था, मैंने इस अटेम्प्ट में जो काम करा वो ये रहा कि उन जितने भी टॉपिक्स थे, सब टॉपिक्स थे, उन पर मेरे पास कुछ ना कुछ रेडी था, इतना कि एग्ज़ाम में अगर क्वेश्चन आता है चाहे डेढ़ सौ या ढाई सौ वर्ड्स में, उनको मैं कम्प्लीटली कर सकूँ।
हम्म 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 तो डेढ़ सौ
और हुआ भी एग्जैक्टली ऐसा ही।
जिन पेपर्स में मेरी ये चीज़ अच्छी थी उन पेपर्स में मुझे अच्छे नंबर मिले, टू द पॉइंट अप्रोच रही और जो syllabus है वो एक तरह से ठीक तरीके से कवर हो पाया।
तो आपने पूरा syllabus टॉपिक सब टॉपिक पे अपने लिए कंटेंट तैयार करके रखा था।
जी मैम।
कई लोग बोलते हैं कि बहुत सेलेक्टिव हो जाते हैं वो कि हमने ये छोड़ा ये छोड़ा फिर भी हमारा हो गया। आपने पॉइंट टू पॉइंट पूरा syllabus कवर किया।
मैम एग्जैक्टली मेरा मानना है कि UPSC के पेपर में जब आप बैठते हैं प्री मेंस और इंटरव्यू, आपकी सारी नॉलेज एक साथ काम करती है। अगर आप बाउंड कर देंगे कि पेपर टू में पॉलिटी, गवर्नेंस, सोशल जस्टिस और इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, अगर बाउंड कर देंगे तब आप सोच नहीं पाएंगे।
आईआर।
जैसे इस बार के पेपर्स में आईएमओ का क्वेश्चन आया, आईएमओ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका सवाल पेपर टू में आया।
हम्म। हम्म।
जनरली हम उसको एनवायरनमेंट के तौर पर पढ़ते हैं। एग्जैक्ट uh, ऐसा ही हुआ ज्योग्राफी के पेपर में काफ़ी सारी चीज़ें, जैसे मैं एक एग्जांपल भी देता हूँ, मुझे लगता है जैसे एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर में पेपर वन में सवाल पूछा जा सकता है इंडिया का जो कल्टीवेशन है उसका प्रोसेस।
हम्म हम्म। हम्म।
सेकंड में पूछा जा सकता है गवर्नमेंट की जो स्कीम है डबल इनकम किसानों की वो कि, कितनी प्रोग्रेस है।
हम्म।
जो एग्रीकल्चर है थर्ड जो पेपर है उसमें स्पेशली मेंशन है, और जो फोर्थ पेपर है उसमें एग्रीकल्चर किसानों की आत्महत्या को लेकर केस स्टडी आ सकती है, उपयोगितावाद का सिद्धांत वहाँ जुड़ जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो एग्रीकल्चर केवल एक टॉपिक ही चारों पेपर में कहीं ना कहीं सिंक करता है।
हम्म।
ऐसे ही सारा पेपर है तो सारी नॉलेज एक साथ काम करती है। अगर हम बाउंड कर देंगे या फिर वाटर टाइट कंपार्टमेंट बना देंगे वहाँ पर, तो एक साथ जो नॉलेज काम करने का है वो वहाँ पे हमें थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, जिससे कि हम वो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच है वहाँ फिर दिक्कत आती है हमें।
इंटीग्रेटेड अप्रोच लेकर के ही करना चाहिए इस पूरी तैयारी।
जी मैम।
अब अब तो आप पेपर वन टू थ्री फोर देखिए, कई बार एक ही टॉपिक एक ही साल में पेपर वन में भी पूछ रहे हैं, पेपर टू में भी पूछ रहे हैं, पेपर थ्री में भी पूछ रहे हैं, सब में आपकी अप्रोच डिफरेंट होगी, टॉपिक वही है।
जी मैम। जी मैम। जी मैम। जी मैम।
तो आपने एक इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच को लेते हुए पूरी तैयारी की आपने।
जी मैम।
आपने टेस्ट सीरीज़ वगैरह भी लिखी, आप अपना मूल्यांकन कैसे करते थे? क्योंकि जैसे अभी आपसे बातचीत हो रही थी, आपने बताया कि आप शुरू में कुछ टाइम के लिए ही दिल्ली में थे, उसके बाद आपने अपनी सारी तैयारी अलवर में बैठ के की, ठीक है।
जी मैम।
तो आपका ये अपना मूल्यांकन कैसे करते थे, टेस्ट सीरीज़ कैसे करते थे, और वहाँ अलवर में अकेले बैठ के कभी आपको ऐसा लगा कि मेरे पास जो एक पीयर ग्रुप होना चाहिए जिनसे मैं डिस्कशन कर सकता हूँ, स्पेशली करंट अफेयर्स जैसे जो सब्जेक्ट हैं, आईआर हो गया आपका या इकोनॉमिक्स के जो करंट इश्यूज़ हैं, तो अकेले बैठ के अलवर में तैयारी या दिल्ली में आकर के तैयारी, आपका क्या मानना है और कैसे आपने अलवर में सारी तैयारी की?
Yes ma'am. Ma'am prelims में लेकर के मैं पहले इवैल्यूएशन की बात करूँगा। Prelims में लेकर के टेस्ट की मेरी अप्रोच थोड़ा डिफरेंट है। Prelims में मैं टेस्ट थोड़े कम देता हूँ, मैं अपने कंटेंट और उसके रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करता हूँ कि मैं जितना चीज़ों को शॉर्ट रखूँगा उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे। पिछले दो अटेम्प्ट में मैंने फॉलो करा और दो अटेम्प्ट में मेरा Prelims अच्छे खासे मार्जिन से निकला भी। तो मेरी ये स्ट्रेटेजी रहती है, मैं तीन से चार टेस्ट अपनी टाइमिंग देखने के लिए, टाइम और स्ट्रेस मैनेजमेंट देखने के लिए और पी वाई क्यूज़ मैं काफ़ी अच्छे से करता हूँ, वो देखने के लिए मैं Prelims करता था।
हम्म
मेंस की टेस्ट सीरीज मैं कुछ मैंने टेस्ट घर पर लिखता था, बाकी जब थोड़ा टाइम रहता था तब मैं दिल्ली आ जाता था, क्योंकि दिल्ली ही मैं अपना मेंस देता था, तो यहाँ पर मैं टेस्ट सीरीज़ लिखता था।
अच्छा। हम्म।
मेंस में मेरा ऐसा था कि मैं करीबन कोशिश ये करता था कि 20 से 30 टेस्ट मैं दे लूँ, वो सेक्शनल और फुल लेंथ मिला करके, ताकि मेरी आंसर राइटिंग स्पीड बढ़ जाए और जो टेस्ट के जो आंसर्स थे उनको मैं जो मुझे अच्छे टॉपिक लगते थे उनको एज ए मटेरियल यूज़ कर लेता था ताकि मेरा आंसर एलिवेट हो जाए।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
तो ये मेरी रहता था। अदरवाइज़ जो आपने कहा कि अकेले बैठ करके, तो इस एग्ज़ाम में एक सपोर्ट सिस्टम बहुत ज़रूरी होता है। I am grateful कि मेरी फैमिली ऐसी थी कि उन्होंने मुझे सपोर्ट करा, मेरे माता पिता, मेरा छोटा भाई, दादा दादी और मेरे कुछ अच्छे दोस्त जिनसे मेरी रेगुलर बात होती थी, तो वो एक सपोर्ट सिस्टम की तरह काम करते हैं। तो इवन घर पे भी मैं कई बार, जैसे मेरी माता जी हैं, उनसे डिस्कस कर लिया करता था कुछ भी चीज़ें जो मुझे लगता था कि मुझे बतानी चाहिए। तो ये सपोर्ट सिस्टम बहुत ज़रूरी होता है मैम इस एग्ज़ाम के लिए।
सपोर्ट सिस्टम तो बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि एग्ज़ाम इतना लंबा होता है और आपको ये नहीं पता एक साल लगेंगे या दो साल या चार साल या पाँच साल, और इन चार पाँच सालों में तो इंसान एग्जॉस्ट हो ही जाता है।
जी मैम।
कभी खुशी के पल आते हैं, कभी आप डाउन फील करते हैं, तो डेफिनेटली सपोर्ट सिस्टम बहुत ही ज़रूरी है।
जी ma'am. Yes ma'am.
Prelims आपने टेस्ट सीरीज़ next IAS में भी लिखी है?
यस मैम, मैंने next ias के कुछ टेस्ट दिए थे।
हाँ, तो कैसा अनुभव रहा आपका?
एक अच्छा अनुभव रहा, जैसे कि जो एग्ज़ाम पैटर्न चल रहा है उस पैटर्न को आइडेंटिफाई करके वैसे क्वेश्चंस आते हैं। कुछ अच्छे, कई बार ऐसा रहता है कि हम पढ़ते हैं तो कुछ एरियाज़ मिस हो जाते हैं हमसे, उतना डीप में नहीं जा पाते, वो काम हमारे लिए टेस्ट कर देते हैं।
हम्म।
कुछ अच्छी फैक्चुअल नॉलेज जो कि हमें बीइंग एन UPSC एस्पिरेंट पता होनी चाहिए लेकिन हमें पता नहीं है, वो चीज़ें टेस्ट के थ्रू कवर हो जाती हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो ऐसी कुछ फैक्चुअल और कॉन्सेप्चुअल दोनों नॉलेज मेरे काम करी और Prelims में मेरी काफ़ी हेल्प हो गई थी इन टेस्ट से मैम।
देवेश, इंटरव्यू आपने दो बार दिए और इस बार आपके इंटरव्यू के स्कोर भी काफ़ी अच्छे हैं, 190 है।
Yes ma'am.
सो इंटरव्यू का एक्सपीरियंस ओवरऑल कैसा रहा UPSC के साथ? कहा जाता है कि UPSC बहुत ग्रिल करता है, कई लोग बोलते हैं, आप आपका अपना क्या अनुभव रहा?
मैम मेरे पहले अटैम्प्ट में जस्ट 157 मार्क्स थे और इसमें 190 मार्क्स थे। दोनों ही अटैम्प्ट में मैं कहूँगा कि मैंने कभी ये फील नहीं करा कि UPSC या फिर जो मेंबर्स हैं वो ग्रिल कर रहे हैं। ऑब्वियस सी बात है कि काफ़ी अनुभवी मेंबर बैठे रहते हैं, हमारे सामने कोई बच्चा बैठा रहेगा, हम चाहेंगे नहीं कि वो हमसे डरे, वो चाहेगा कि हमारे पास कंफर्टेबल रहे, तो वो हमेशा कंफर्ट करते हैं।
हम्म। हम्म।
इंटरव्यू के लिए मैं ये कहूँगा, जैसे जो मेरे मेंटर थे उन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी कि इंटरव्यू की तैयारी साल भर होती है।
हाँ, वो तो साल भर।
अगर आप मेंस के बाद जस्ट इंटरव्यू की तैयारी करने लगेंगे तो आप तैयारी नहीं होगी, आप अपनी पर्सनैलिटी को शुगर कोट करेंगे कि एक ऐसा हम ढांचा तैयार कर लें कि बस हमें कुछ में कुछ कमी ना दिखे, अंदर से डेफिनेटली कमी है पर वो दिखाई ना दे।
हम्म। हम्म।
पिछली बार मैंने ये गलती करी थी, टाइमिंग भी कम था, गलती करी थी, इस बार मैंने उस, उस गलती को सुधारा, ओवरऑल अपने सारी चीज़ों पर ध्यान दिया। इसमें मैं कहूँगा कि हॉबी बहुत अच्छी हेल्प करती है, कुछ अच्छी किताबें पढ़ना, आपकी हॉबी परस्यू करना, लोगों से बात करना, थोड़ा सोशलाइज होना और एक पीयर ग्रुप, जो पीयर ग्रुप जो कि इंटरव्यू में बना, इंटरव्यू टाइम में मैं दिल्ली था तो हम चार दोस्तों का ग्रुप बन गया था।
हम्म।
टाइमिंग फिक्स कर लिया था कि रात को डेली डेढ़ से दो घंटा हम बैठेंगे और दो से तीन टॉपिक हम कवर करेंगे।
हम्म, हम्म।
तो वो कवर करे थे तो 50 से 55 दिनों में करीबन सौ, एक सौ, सौ से सवा सौ टॉपिक्स कवर हो गए थे।
हम्म, हम्म।
एक दूसरे के सवाल पूछ लिए थे, तो वो एक जो ओपन होना होता है, थोड़ा ओपन हो गए थे।
एक वो जो भय होता है बोर्ड के आगे बोलने का।
भय होता है, भय होता है।
हम्म।
कुछ अच्छे टीचर जिसमें next ias में इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में भी मैं जुड़ा हुआ था, वहाँ पे मैंने आईआर की क्लासेस, इकोनॉमी की क्लासेस ली, तो वो जो सब्जेक्ट्स कवर हुए उन्होंने कॉन्फिडेंस दिया, एक स्टैंडर्ड लेवल की लैंग्वेज दी ताकि हम बता सकें, एक अप्रोच दी कि इस ऐसे सवाल को इस तरीके से टैकल किया जाएगा।
हम्म, हम्म।
तो ये इंटरव्यू की मेरी प्रिपरेशन रही, तो मुझे लगता है कि वो मेरे जस्टिफाइड मार्क्स आए फिर उस प्रिपरेशन से।
सो, uh, आपके दो अटेम्प्ट इंटरव्यू के हैं। uh, आपके दोनों अटेम्प्ट में जो बोर्ड था वो आपके डैफ के अराउंड क्वेश्चंस uh, पूछ रहा था या डैफ के अलावा भी क्वेश्चंस पूछे गए? और पूछे गए तो किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए?
मैम, जो पिछला मेरा इंटरव्यू था उसमें थोड़ा डेफ के अराउंड था, थोड़ा जो इंटरव्यू था वो फैक्चुअल था, लेकिन इस बार का जो मेरा जो इंटरव्यू रहा उसमें 80 टू 90 परसेंट डेफ से रिलेटेड रहा, जो कि मेरी ग्रेजुएशन मैथमेटिक्स में है, तो उसमें उससे सवाल पूछे गए।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म,
ऑप्शनल Philosophy है उससे पूछा गया, अंडर प्रिविलेज बच्चों के लिए मैंने फंड रेजिंग का काम किया था स्कूलिंग में अपने, वो पूछा गया।
हम्म, हम्म।
चूँकि मैं राजस्थान से हूँ तो वहाँ की स्पेसिफिक एक दो समस्याएँ डिस्कशन की गई, तो ये अधिकांश सवाल मेरे डेफ से थे इस बार।
हम्म, और गज़ल राइटिंग आपकी हॉबी है, इसके अराउंड भी क्वेश्चंस थे गज़ल राइटिंग के?
नो मैम, अनफॉर्चुनेटली नहीं थे, हालांकि मैं कोशिश कर रहा था कि ऐसे क्वेश्चन हो, लेकिन ऐसा नहीं था।
सो देवेश, ओवरऑल लंबी जर्नी रही लेकिन एक सक्सेसफुल जर्नी रही।
यस।
आपका क्या संदेश है, क्या मैसेज है उन लोगों के लिए जो इस एग्ज़ाम को देना चाहते हैं या दे रहे हैं या पिछले दो तीन बार से दे रहे हैं लेकिन किसी न किसी कारणवश सिलेक्शन नहीं हो रही है, हताश हैं, आपका क्या संदेश होगा उनके लिए?
मैम, मैं दो बातें कहना चाहूँगा। एक, सबसे ज़रूरी इस एग्ज़ाम के लिए पॉजिटिव अप्रोच। इस एग्ज़ाम में आप जितना सीखोगे उतना जीतोगे, जितना ज़्यादा सीखना है हमें उतना आप आगे बढ़ते जाएंगे।
हम्म।
दूसरा एक, जैसे कि मेरी गज़ल पढ़ना भी लिखना भी मेरी हॉबी है, साहिर लुधियानवी जी की एक बहुत अच्छी लाइन है जो मैं सबको कहना चाहूँगा।
हम्म।
मेरे इंटरव्यू के टाइम पे मुझे वो याद भी आई, जिसने मेरा कॉन्फिडेंस भी बूस्ट करा।
हम्म, हम्म।
वो दो लाइनें ऐसी हैं कि हज़ार बर्फ़ गिरे लाख आंधियाँ उठे, वो फूल खिल के रहेंगे जो खिलने वाले हैं।
हम्म।
अगर आपके अंदर क्वालिटी है तो आप इस एग्ज़ाम में डेफिनेटली एंटर होंगे, हो सकता है साल दो साल का समय लग जाए।
हम्म।
अगर नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है उसे जगह मिलनी चाहिए जिसमें मेरे से ज़्यादा क्वालिटी है। तो ये लाइन मुझे हमेशा मोटिवेटेड रखती है और मैं हमेशा इस चीज़ से लेकर खुश होता हूँ कि अगर मेरे में क्वालिटी है तो मैं डेफिनेटली इस एग्ज़ाम के अंदर हूँ, भले ही समय एक दो साल एक्स्ट्रा लग जाएगा।
हम्म। और अगर देवेश, मेरा तो ये भी मानना है कि आप में क्वालिटी है, आप सेलेक्ट, सेलेक्ट हो भी जाते हैं कई बार, कई बार नहीं भी होते हैं, लेकिन अगर आपने पूरी शिद्दत से, पूरी ईमानदारी से तैयारी की होती है तो आप लाइफ में कभी फेल नहीं होते हैं।
Yes ma'am, डेफिनेटली मैम, ये एग्ज़ाम हमें बहुत कुछ सिखाता है जिसमें लाइफ के बारे में, लाइफ लर्निंग जो है वो डेफिनेटली बहुत चीज़ है।
हम्म।
एग्ज़ाम के जो किताबें हैं, बुक्स हैं, syllabus हैं, वो एक एरिया है लेकिन जो एग्ज़ाम इस एक्सपीरियंस के थ्रू सिखाता है वो लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आता है। तो
कई सारी क्वालिटीज़ हम में डेवलप होती हैं, पेशेंस डेवलप होता है, अपने अपने इमोशंस को टैकल करना हम सीखते हैं इस एग्ज़ाम के माध्यम से, और बाकी देश दुनिया सबके बारे में हमें पता चलता है।
बिल्कुल मैम। बिल्कुल मैम।
अदरवाइज़ तो हम सिर्फ अपने ही एरिया के सब्जेक्ट को पढ़ रहे होते हैं, है ना।
बिल्कुल मैम.
सो, काफ़ी अच्छा लगा देवेश आपसे बात करके। So wish you all the best and hope to see you as a successful civil servant.
Thank you so much ma'am. Thank you so much ma'am.
Thank you Devesh.
Thank you.
Thank you.